सभी मित्रों को नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे हिंदी साहित्य चैनल में। और सभी को जानकारी है, हम एक नए विषय के साथ प्रारंभ होते हैं, प्रस्तुत होते हैं, है ना। तो हिंदी के वर्णों की संख्या हम लेकर आए हैं। आखिर हिंदी के वर्णों की संख्या कितनी है? छप्पन है, बावन है, चौवन है, कितनी है? उन सभी की चर्चा हम करने वाले हैं कि बावन होती है तो कैसे होती है, छप्पन होती है तो कैसे होती है, उन सभी का वर्णन हम आज इस वीडियो में करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को, अपने अध्याय को। तो वर्णों की संख्या, तो पहले देखिए हमारे जो स्वर हैं, स्वर वो कितने हैं? ग्यारह हैं। स्वर कितने हैं? ग्यारह। फिर स्वर के बाद क्या आते हैं? व्यंजन। तो व्यंजन कितने हैं? तैंतीस। अब ये जो चौवालीस हो गए ना, ग्यारह और तैंतीस चौवालीस, तो ये क्या है? मूल वर्ण या साधारण वर्ण, स्वर और व्यंजन जिनको बोला जाता है वो है। इनको चौवालीस को क्या बोला जाता है? मूल वर्ण या साधारण वर्ण हम इनको बोलते हैं हिंदी के, ठीक है। ग्यारह स्वर और तैंतीस व्यंजन, तो चौवालीस हो गए, है ना। फिर दो आते हैं अयोगवाह, है ना, और चार संयुक्त अक्षर, ठीक है। तो स्वर ग्यारह, व्यंजन तैंतीस, चौवालीस, दो अयोगवाह है और चार जो है संयुक्त अक्षर। फिर है दो ताड़न जात, है ना। तो हिंदी के कुल वर्ण कितने हो गए जी? बावन। अब कैसे? चौवालीस और चार अड़तालीस और दो पचास और दो बावन। तो ये बावन जो हैं हिंदी के कुल वर्ण होते हैं, ठीक है। अब और अन्य वर्ण कौन कौन से हैं? तो विदेशी वर्ण चार, विदेशी वर्ण चार और हिंदी के मानक वर्ण छप्पन होते हैं। बावन और चार छप्पन, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि अगर हिंदी के मानक वर्ण परीक्षा में पूछा जाए तो आपको क्या टिक लगाना है? छप्पन। और अगर परीक्षा में पूछा जाए कि हिंदी के कुल वर्ण कितने हैं तो बावन, ठीक है। दोनों प्रश्नों का उत्तर आपको मिल चुका है। फिर है हिंदी शब्दकोश व साहित्य कोश उपयोग पद्धति। तो ये क्या है? यानी हिंदी की जो वर्णमाला है, है ना, उसका क्रम है। यानी सभी जो शब्द हैं, वर्ण हैं, उनका सही स्थान कहाँ पर है वो इस सारणी में हमने दर्शाया है, ठीक ठीक है। तो अंग और अ, उसके बाद अह, फिर अ, आ, ई ई, उ ऊ, री, ए, आई, ओ, औ। ठीक है, तो इसमें ऊपर के में स्वर है, है ना, और स्वर को स्वर रहित तो किया जा ही नहीं सकता क्योंकि वो स्वतंत्र होते हैं, वो किसी भी वर्ण की सहायता से नहीं बोले जाते, वो स्वतंत्र रूप से उच्चारित होते हैं। फिर इनके नीचे आ जाते हैं व्यंजन। व्यंजन क्या होते हैं? व्यंजनों में हर व्यंजन में जो है वो स्वर जुड़ा होता है। तो ये जो है स्वर रहित लिखे हुए हैं, सबके नीचे क्या है, हलंत लगा हुआ है। ठीक है, तो क ख ग घ अंग, च छ ज झ झ ञ, ट ठ ड ढ ण, त त्र थ द ध न, प फ ब भ म, य र ल व, श स श स ह। ठीक है, तो ये क्या है, हमारी हिंदी शब्दकोश व साहित्य कोश उपयोग पद्धति के आधार पर हमने क्या किया है, हिंदी के सभी वर्णों को उनके सही क्रम के अनुसार यहाँ पर हमने लिखा है। सही यही है। आपने कई बार परीक्षा में देखा होगा, प्रश्न आते हैं कि जो है वो च वर्ण का सही वर्णमाला के अनुसार या हिंदी साहित्य शब्दकोश के अनुसार च वर्ण का सही स्थान बताइए, और उसमें चार ऑप्शन होते हैं, जैसे वो दे देगा ग घ च छ, है ना, या क क ख ग घ, इसमें ऐसे करके वो पांच प्रश्न, वो चार ऑप्शन आपके सामने रखता है। फिर आपसे पूछा जाता है कि हिंदी शब्दकोश या साहित्य कोश की पद्धति के अनुसार इसका सही क्रम आपको बताना है। तो ये सारणी आपको अच्छे से याद करनी है। तो आज के लिए इतना ही, फिर अगले अध्याय में अगले वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।